Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. अगर हम बात करें Crypto market की तो ये बिल्कुल भी कहना गलत नहीं होगा कि हमारे पास टॉप नॉच प्रोजेक्ट्स होने चाहिए हमारे पोर्टफोलियो में। कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनको हम बिल्कुल भी यहाँ पे इग्नोर नहीं कर सकते, इंक्लूडिंग bitcoin एंड इथेरियम। अगर उसी के साथ हम बात करें X R P, Polkadot, Polygon Matic, कुछ ऐसे Crypto's हैं जो ऑलमोस्ट सबके पोर्टफोलियो में होंगे। बट इसी के बीच में कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स जरूर हैं इन दी मार्केट जो हम लोग इग्नोर कर देते हैं, बिकॉज हम लोग यहाँ पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं ओनली ऑन दी प्रोजेक्ट्स जो काफी अच्छा कर रहे हैं मार्केट में। बट यस, ये आपको बता दें, जिन भी प्रोजेक्ट की हम बात कर रहे हैं उनमें से दो प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो टॉप 50 में आते हैं एंड बाकी के दो प्रोजेक्ट्स के बारे में क्या है वो भी आपसे शेयर करेंगे। बात करते हैं कुछ ऐसे Crypto's की जो मार्केट में अवेलेबल है at a very low price currently, but आगे जाके उनका पोटेंशियल काफी ज्यादा है। अब ये हम क्यों कह रहे हैं, क्या सारी चीजें हैं, चलते हैं एक बार कॉइनगेको ऐप में इन प्रोजेक्ट्स के बारे में समझते हैं एंड समझते हैं कि ये कितना रिटर्न हम लोगों को दे सकते हैं इन दी फ्यूचर। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया है सबसे पहला project which is Hedera H B A R, जिसके बारे में बहुत सारे लोगों ने सुना जरूर होगा, बट काफियों के पोर्टफोलियो में ये अभी भी मिसिंग है। करंट अगर इसके प्राइस की बात करें तो 9 सेंट का ये चल रहा है। करंटली 5.9% अप है इन दी लास्ट 24 आवर्स। अगर हम यहाँ पे कंपेयर करें with the last 60 days, it is up 109%, last 30 days से 45%, लास्ट 14 डेज से 22%, लास्ट 24 आवर्स से 5.9%। This is one of the project जिसमें हम लोग पॉजिटिव चल रहे हैं, प्रॉफिट में चल रहे हैं। द रीजन आर सिंपल कि हमने ये परचेज करा था मैक्सिमम इन 2022। अगर हम इसका चार्ट देखें यहाँ पे ऑफ द मैक्सिमम चार्ट, तो यहाँ पे आप देख सकते हो काफी ऊपर से ये फॉल करता हुआ आ रहा है। 2022 जो पूरी Crypto market के लिए बुरा रहा, वो बुरा रहा for H B R as well. यहाँ पे अगर हम बात करें इसका ऑल टाइम हाई, वहां से लो चल रहा है 84.2%। इसका जो ऑल टाइम हाई था दैट वाज 56 सेंट्स। साइड में आप वो भी देख सकते हो जो कि था ऑन फिफ्टींथ ऑफ सितंबर 2021 में, जहां पे हम लोग एक बुल रैली में बैठे थे। Everybody was positive about most of the Cryptos, everybody was buying more Cryptos क्योंकि एक फोमो मोड में आ गए थे। काफी लोग ने उस टाइम एच बी आर भी परचेज करा था बिकॉज उस टाइम भी ये वन डॉलर के नीचे का ट्रेड चल रहा था, 56 सेंट्स का चल रहा था उस टाइम में। एक्सचेंजेस की बात करें तो काफी एक्सचेंजेस में ये अवेलेबल है। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट प्लेटफॉर्म में एच बी ए आर आता है। एंड बात करें अगर नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन की तो उसके बारे में इनका एक ट्वीट भी आया था। ट्रांजैक्शन जो कि यहाँ पे देखा जाता है जब हम बात करते हैं स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट प्लेटफॉर्म की, नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस कितनी हुई है, कितने डैप्स बिल्ट हुए हैं, क्या-क्या चीजें वहां पे बन रही है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है किसी भी प्रोजेक्ट में जो कि फॉल करता है in the smart contract platform. अगर हम इसके ट्रांजैक्शन की बात करें तो यहाँ पे आप साइड में देख सकते हो hedera ने ये 5 दिन पहले ट्वीट करा था, the Hedera main net has officially processed over 4 billion transaction, जो कि काफी बड़ा नंबर है। Always building, always growing and always pushing the boundaries of DLT. Sorry, we went to 3 billion to 4 billion so fast we did not have time to create another graphic. So 3 billion से 4 बिलियन ये बहुत जल्दी पहुं-, पहुंचे थे।
एंड उसी को देख के ये लगता है कि hbar का फ्यूचर जो है वो काफी इंटरेस्टिंग हो सकता है। This is probably one of the project जो काम करता है ऑन हैश ग्राफ। अब वो सारी चीजें क्या है उसके बारे में हम अलग से डिटेल में आपको समझा देंगे, but HBR is one of the project जो आगे जाके काफी अच्छे गेन हम लोगों को दे सकता है अगर हम बात करें ऑन आर investment, अगर हम बात करें ऑन दी रिटर्न जो हम आज के डेट में डालते हैं। बट क्या hbar करंट वैल्यू में परचेज करना चाहिए नहीं करना चाहिए, this would be one question जो सबके माइंड में आता है। आगे बात करेंगे at the end of the video कि अगर आप इनमें से कोई भी प्रोजेक्ट में इंटरेस्टेड हो आफ्टर डूइंग योर रिसर्च तो आप लोगों ने कैसे यहाँ पे परचेजेस करने हैं। बट यस, उसी के साथ आपको ये बता दें कि hbar को अभी हम सेल ऑफ नहीं कर रहे हैं from our portfolio, we are holding it because यहाँ पे एक पोटेंशियल नजर आता है to break its previous all time high. क्या वो ब्रेक करेगा नहीं करेगा वो तो आगे जाके पता चलेगा, बट करेंटली देख के यही लगता है जो जो चीजें hbar में हो रही है that is very interesting. If we speak about the second project जो हमारे रेडार में है, जो हमारे पोर्टफोलियो में है, जिसमें हम अच्छा खासा यहाँ पे एक प्रॉफिट बना रहे हैं आज के डेट में भी, is near protocol. Currently at two dollar fifty five cents, one percent up है इन दी लास्ट 24 आवर्स। अगर यहाँ पे हम देखें लास्ट 60 डेज से 89.8%, लास्ट 30 डेज से 21.9%, लास्ट 14 डेज से 2.1%, लास्ट 7 डेज से 11.7% आप चल रहा है। मार्केट कैप रैंकिंग की बात करें, just following HBR currently ranked at number 35। इसके अगर हम ऑल टाइम हाई की बात करें तो वो था अराउंड ट्वेंटी डॉलर फोर्टी फोर सेंट्स, 87.5% डाउन है फ्रॉम इट्स ऑल टाइम हाई जो इसने बनाया था ऑन सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी 2022। उसके बाद यहाँ पे हमें एक फॉल देखने को मिला। आप साइड में देख सकते हो कैसे एक ग्राफ दिखा रहा है जो बहुत बुरी तरीके से near protocol को नीचे पटका था। काफी लोगों ने इसको परचेज करा था जब ये अपने ऑल टाइम हाई के रेंज में था, बिकॉज उस टाइम बात ये चल रही थी क्या near protocol टच कर सकता है फिफ्टी डॉलर्स, क्या near protocol टच कर सकता है हंड्रेड डॉलर्स। एंड काफी लोगों का ये मानना था कि वहां तक ये बहुत इजीली पहुंच जाएगा, but because of the crypto market, जैसा मार्केट परफॉर्म करेगी वैसा ही near protocol परफॉर्म करेगा। मार्केट में एक डाउन स्लाइड आया, वही डाउन स्लाइड हमें देखने को मिला है near protocol. काफी एक्सचेंजेस में ये लिस्टेड है, तो आप इनमें से किसी भी एक्सचेंज में जाके आप परचेज कर सकते हो। अगर हम इन्फो सेक्शन में चलें, near protocol के वेबसाइट में चलें, आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कुछ चीजें लिखी गई हैं जो बताता है अबाउट near protocol एंड कैसे ये वेब थ्री में काफी अच्छा काम कर रहा है। Revolutionary simple, we put usability first in our mission to change the world with web three. And web three के ऊपर अगर हम प्रोजेक्ट की बात करें तो near protocol को कोई भी यहाँ पे इग्नोर नहीं करता। near protocol के बारे में तो ये भी बोला जा रहा है कि near protocol can be one of the crypto जो अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक करके यहाँ पे ऊपर जा सकता है। एंड उसी के साथ यहाँ पे कुछ आर्टिकल्स हैं जो इन्होंने अपनी वेबसाइट में लिखे हैं, which you can read for yourself. The Web three promise finally delivered. यहाँ पे आप पढ़ सकते हो Ethereum has provided a vision of what's possible, but with Near you can start building Web three application that can scale for mass adoption today. Web three यहाँ पे आज की डेट में काम कर रहा है, जहाँ पे काफी डैप्स हैं जो आज के टाइम में यहाँ पे आके अपने डैप्स बना सकते हैं, बिल्ड कर सकते हैं, एंड ये इन्वाइट करता है बहुत सारे डेवलपर्स को अपने साथ।
लो कॉस्ट हाई स्पीड, यहाँ पे ये सारी चीजें भी लोग देखते हैं। Frictionless onboarding for users and developers. बात करें ट्रांजैक्शन कॉस्ट की तो पॉइंट जीरो वन यूएसडीटी की यहाँ पे ट्रांजैक्शन कॉस्ट लगती है। हम लोग भूल गए थे hbar के बारे में बताना, वहां पे ट्रांजैक्शन कॉस्ट लगती है point zero zero one USDT. Accounts की बात करें 24 मिलियन प्लस अकाउंट्स है, डेली ट्रांजैक्शन 4,46,000 है, 1.3 second to finality, climate neutral now and forever. Climate के बारे में सब लोग बात कर रहे हैं आज की डेट में, including BTC and Ethereum, because जहां पे बात हुई थी कार्बन नेगेटिव फुटप्रिंट्स की, सबसे पहले काम करना शुरू करा था पॉलीगॉन मैटिक ने, जिसके बारे में हम लोग जानते हैं कैसे उसने वहां पे प्राइस रिकवर करना भी स्टार्ट करा था। इन्वायरमेंट फ्रेंडली Crypto's सब लोग देख रहे हैं आज के टाइम में, and Near protocol is one of them, जहां पे वेब थ्री की बात होती है near protocol का नाम सामने आता है। Now let's talk about the next crypto. अब जो नेक्स्ट crypto है उसके चार्ट पे जाने से पहले उसके बारे में थोड़ा आपको बता दें। जहां पे हम लोग बात करते हैं मेटावर्स की, मेटावर्स में दो नाम जो हैं वो सबके माइंड में रहते हैं, सैंडबॉक्स एंड माना, डिसेंट्रलाइज्ड माना एंड सैंडबॉक्स, ये सबके माइंड में रहते हैं। एंड जो लोग इंटरेस्टेड हैं इन मेटावर्स उनके पास ये दोनों crypto पहले से पड़े होंगे। बट एक और crypto है इन मेटावर्स जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है करेंटली, हम लोग उसमें भी पॉजिटिव हैं। बट अगर आपने पहले उसको परचेज करा होगा अपने ऑल टाइम हाई से, तो गेस कर सकते हो आप कितना परसेंट लॉस में होंगे अभी, या अगर अभी आप परचेज करते हो एंड वो अपना ऑल टाइम हाई टच करता है तो कितना रिटर्न आपको मिलेगा। And we are talking about Bloktopia. Bloktopia का नाम बहुत सारे लोगों ने सुना है पहले भी, आज के टाइम में भी जो लोग आते हैं मेटावर्स के crypto सर्च करते हैं, bloktopia में एक बार नजर जरूर जाती है। करंटली बात करें लास्ट 24 आवर्स में नेगेटिव चल रहा है 1.8%, लास्ट 60 डेज में 90.7%, लास्ट 30 डेज में 76.6%, लास्ट 14 डेज में 3.3% नेगेटिव है, लास्ट 7 डेज में 6.8% पॉजिटिव, लास्ट 24 आवर्स में आपको बता ही दिया है 1.8% नेगेटिव है। बिल्ड ऑन पॉलीगॉन मैटिक, यहाँ पे अगर हम बात करें इसके ऑल टाइम हाई की, वहां से अभी भी डाउन है 97.9%, all time high was 17 cents. Currently अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हो तो ये अपना ऑल टाइम हाई तक पहुंचने में एक पोटेंशियल रखता है to grow about 100x। But Bloktopia है क्या एंड क्या चीजें ये प्रोवाइड करता है, कौन-कौन यहाँ पे इन्वेस्टर है, ये भी कहीं ना कहीं माइंड में आपके चल रहा होगा। bloktopia की अगर हम बात करें तो ये एक बिल्डिंग है, मेटावर्स में आपको पता है कि वर्चुअल वर्ल्ड होता है, ये एक बिल्डिंग है ऑफ 21 फ्लोर्स। अब वाई 21 फ्लोर्स? बिकॉज ये, ये बोलता है कि bitcoin जो है उसकी टोटल सप्लाई जो है वो है 21 मिलियन। इन्होंने पर मिलियन एक फ्लोर यहाँ पे बनाया एंड करंटली bloktopia जो है पहले 5 फ्लोर अपने सेल आउट कर रहा है। टोटल अभी bloktopia market में नहीं आया है। मेटावर्स में अगर आप परचेज करने जाते हो तो बहुत सारे ऐसे फ्लोर्स हैं जिसमें आपने रीसेल में परचेज करना पड़ेगा, आपको कोई फ्रेश नहीं मिलेगा। बात तो वही होगी जैसे प्रॉपर्टी डीलर करते हैं, बट यस bloktopia is one project जो फुल्ली अभी फंक्शनल नहीं है, बट उसके अलावा भी अभी तक काफी अच्छा प्रोजेक्ट ये नजर आता है। यहाँ पे अगर हम बात करें इसके प्रोजेक्ट की कि कौन-कौन से यहाँ पे इन्वेस्टर्स हैं मार्केट में अभी भी जिन्होंने bloktopia में लैंड परचेज करी है, तो आप साइड में देख सकते हो out of the 21 floor currently ये खाली 5 फ्लोर जो है वो ऑफर कर रहा है मार्केट में। अगर हम फर्स्ट फ्लोर में चले तो आप यहाँ पे देख सकते हो किन किन लोगों ने यहाँ पे जो है लैंड परचेजेस करी है। सबसे पहला नाम आपको यहाँ पे दिख जाएगा बिट बॉय, बिट बॉय crypto जिनको हम जानते हैं, कू कॉइन, एल रैंड, ये सारे बड़े नाम हैं जिन्होंने यहाँ पे लैंड परचेज करी है। कॉइन मार्केट कैप जिसके बारे में काफी लोग बात करते हैं, जिसको देख के काफी लोग अपनी वीडियोस भी बनाते हैं। उसी के साथ अगर यहाँ पे बात करें हम लोग, यहाँ पे आप देख सकते हो इंजन कॉइन, सोलाना एंड उसी के साथ यहाँ पे आप देख सकते हो कॉइन टेलीग्राफ। साथ में आपको यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग लोग भी मिल जाएंगे जिन्होंने यहाँ पे लैंड परचेज करी है along with many of the blockchains. यहाँ पे आप देख सकते हो चेन लिंक का नाम भी है, चिलीज का नाम भी है। सो ये बोलना कि अच्छे लोग, बड़े लोग यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं कैन नॉट बी रॉन्ग। एल्गोरैंड ने भी यहाँ पे लैंड परचेज करी है, एवलांच ने भी यहाँ पे लैंड परचेज करी है एंड फिलहाल ये ओपन हुआ है only for the first 5 floors. अभी तक ये ऊपर के लेवल्स अभी ओपन नहीं करे हैं फॉर सेल, जैसे कि आप देख सकते हो साइड में। जब सारे फ्लोर्स ये ओपन कर लेगा एंड यहाँ पे पूरा का पूरा मेटावर्स बिक जाएगा, तब क्या होगा इस प्रोजेक्ट का। सब लोग तो यही बोल रहे हैं कि bloktopia में काफी अच्छा पोटेंशियल है, looking into who all have invested. Plus अगर हम इसके प्राइस की भी बात करें तो काफी लो प्राइस में करेंटली अवेलेबल है। आप देख सकते हो पॉइंट डबल जीरो थ्री डॉलर्स का ये करेंटली मिलता है हम लोगों को। अगर यहाँ पे हम परचेज करने की सोचें तो यस, परचेज करा जा सकता है crypto. हमारे पास हमने ऑलरेडी परचेज कर रखे हैं bloktopia में, हम लोग अभी फिलहाल के लिए पॉजिटिव है, ज्यादा पॉजिटिव नहीं है, बट यस फ्यूचर नजर आता है। जहां पे फर्स्ट 5 फ्लोर के बाद ये ऊपर के फ्लोर्स ओपन करेंगे, व्हाट विल हैपन देन, क्या वहां पे कितने लोग आते हैं, कितनी लैंड परचेजेस करते हैं, वो देखने में बड़ा मजा आने वाला है। काफी बड़े लोगों ने फर्स्ट फ्लोर जो है bloktopia का परचेज करा है, जैसे कि हमने आपको दिखाया। ऊपर के लोग कितने बड़े लोग आते हैं या एक कॉमन आदमी होते हैं आपकी तरह एंड हमारी तरह, वो देखने में बहुत मजा आएगा in the future for Bloktopia. And हम यहाँ पे बात करें अबाउट द लास्ट प्रोजेक्ट जो काफी इंटरेस्टिंग हो सकता है for the future is the bone. Yes, हम लोग सब लोग बात करते हैं रिगार्डिंग मेनी मीम टोकन्स, हम लोग बात करते हैं regarding many community Crypto's, but हम लोग भूल जाते हैं कि बोन की क्या पावर है। बोन का current price is one dollar sixty cents, six point seven percent आप चल रहा है। अगर यहाँ पे कंपेयर करें from the last 1 year, positive है 109%, लास्ट 60 डेज में 99%, लास्ट 30 डेज में 13.7%, लास्ट 14 डेज से कंपेयर करते हो तो आप नेगेटिव चल रहा है। वो रीजन ये है कि उस टाइम ये बात कर रहे थे कि shibarium कब लॉन्च होगा। Shibarium which was suppose to launch on fourteen of February, वहां पे लॉन्च नहीं हुआ। उसके बाद बोन में अगेन एक प्राइस डाउन देखने को मिला, बट उसके बाद लास्ट 7 डेज में पॉजिटिव 2%, लास्ट 24 आवर्स में पॉजिटिव 6.8%। बिकॉज यहाँ पे वापस बात होने लग गई है अबाउट shibarium कि shibarium might launch next week या उसके नेक्स्ट वीक। करंटली अगर मार्केट कैप रैंकिंग की बात करें 134 का ये चल रहा है। shibarium जब भी लॉन्च होगा उससे बहुत ज्यादा प्राइस इफेक्ट होगा बोन का। The reasons are very simple, क्योंकि ये टोकन जो है ये यूज करा जाएगा as a gas fees in Shibarium.
जिसको काफी लोग एज अ पॉजिटिव मूव भी देखते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें अपने ऑल टाइम हाई से लो चल रहा है 89.6%, फिफ्टीन डॉलर्स फिफ्टी सेंट्स का was its all time high. Bone जो है काफी नए एक्सचेंजेस में भी लिस्ट हुआ है हाल फिलहाल में, जहाँ पे shibarium की लोग बात कर रहे थे, जहाँ पे काफी ऐसे बड़े एक्सचेंजेस हैं जिन्होंने बोन को लेकर आए हैं ऑन देयर प्लेटफॉर्म, बिकॉज वो जानते हैं कि कम्युनिटी की पावर क्या होती है। जब लोग परचेज करना चाहते हैं किसी Crypto's को, they will purchase the crypto and एक एक्सचेंज जो है वो पैसा वहीं से कमाता है फ्रॉम दी ट्रांजैक्शन फीस। उसी के साथ अगर हम इसके इन्फो की बात करें तो हमने यहाँ पे आपको बताया रिगार्डिंग बोन, जो कि इनके होम पेज ऑफ शिबा स्वैप में भी यहाँ पे मेंशन्ड है। Bone has been one of the crypto जो बहुत क्लोजली लोग मॉनिटर कर रहे हैं just before the Shibarium launch. Shibarium जब भी लॉन्च होगा एवरीबडी एक्सपेक्ट्स कि बोन में अच्छा खासा प्रॉफिट वो निकालेंगे अलॉन्ग विद शिबा इनु जो कि वहां पे बर्न होंगे। तो क्या बोन का प्राइस ऊपर जा सकता है? Can it touch its all time high of fifteen dollar fifty cents? आप लोगों को क्या लगता है? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आप इनमें से किसी भी प्रोजेक्ट में इंटरेस्टेड है एंड आपको ये क्वेश्चन है कि क्या हमने करंट लेवल में परचेज करना चाहिए, अगर आपके माइंड में जरा सा भी डाउट है कि करंट प्राइस जो है वो काफी ऊपर जा चुका है ऑलरेडी इन Crypto's का एंड इसके ऊपर शायद ना जाए, वापस एक डंप आए, तो हमेशा लमसम में मत इन्वेस्ट करिए, हमेशा लॉट्स में इन्वेस्ट करिए। अगर आपके पास सौ डॉलर है लगाने को तो प्रॉब्ली दस डॉलर एक बार में आप इन्वेस्ट कर सकते हो या पच्चीस dollar according to your capacity. जितना भी आपको लगता है उतना ही इन्वेस्ट करिए। ज़्यादा इन्वेस्ट करके Crypto market में कुछ भी नहीं होगा। ज़्यादा इन्वेस्ट करके आप नर्वस हो गए, आप डरोगे जैसे ही मार्केट यहाँ से टेन या फिफ्टीन परसेंट नीचे आएगी अगर आती है तो। इसीलिए हमेशा मार्केट में सारा पैसा एक साथ मत लगाओ, किसी भी crypto में एक साथ सारा पैसा मत लगाओ, रोक के होल्ड करके आप पैसा लगाओ। Crypto's हैं कहीं नहीं भाग रहे, बट यस कुछ ऐसे प्रोजेक्ट जरूर हैं जिनका यहाँ पे टाइम देखना है आपने, the time of purchase, and वही बहुत क्रूशियल चीज रहती है। आप लोग अपनी रिसर्च भी कर सकते हो बिफोर परचेजिंग एनी Crypto's, वो सबसे बढ़िया रहेगा फॉर योर investment, क्योंकि तब आप डरोगे नहीं, तब आप नर्वस नहीं होगे। विद दैट सेड गाइज, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.